पॉमेडी की दुनिया में आज भारती का बड़ा नाम है टीवी शो को होस्ट करना हो या फिर किसी कॉमेडी शो का हिस्सा बनना हो सब की पसंद भारती ही है लेकिन भारती को यह यूँ ही नहीं मिला बलकि सब पाने के लिए उन्होंने काफी महनत की है आपको बता दें कि एक वक्त था जब भारती और उनका परिवार मुफलिसी की जिन्दगी जीता था बांकी चीज़े तो छोड़िये उनके परिवार के पास दो वक्त की रोटी के लिए भी दूसरों का मूट ताकना पड़ता था लेकिन उनकी जिन्दगी में आये एक मौके ने मानों की दुनिया ही बदल दी जे हां तो ये मौका था दी ग्रेट इंडियन लाफ्टर चालेंज का जो अपने ही आप एक अनूठा शो बन गया इस शो से पहले भारती बहुत दुख भरी जिन्दगी ची रही थी का जिक्र आते ही आज भी भारती की आँखें नम हो जाती है लेकिन जब वो इस शो में आई तो रातो रात सब कुछ बदल गया था दि ग्रेट इंडियन लाफ्टर चालेंज में उन्हें इतना पसंद किया गया कि उसके बाद उनकी पॉपुलारिती समय के साथ धूमल होने के बजाए चमकती गई जिहां से शो के बाद आया कॉमेडी सरकस जिसमें उन्होंने अपना टालेंट दिखाया जिहां आपको बता दें कि यहां से उनके हाला थोड़े सुधरने लगे वो परिवार के साथ मुमबई आ गई और एक के बाद एक शो से जुड़ने का कारवाज चलता गया उनके पंच पर दुनिया हस्ती गई और उन्हें मिल गया लाफ्टर कुईन का ताज आज भारती छोटे परदे पर हर जगा चाही रहती है वो रियालिटी शोस होस्ट करती है कई कॉमेडी शोस का हिस्सा है वो फिल्मों में भी नजर आ चुकी है कभी पूरे परिवार के साथ एक कमरे में रहने वाली भारती आज कडोडो के घर की मालकिन भी है मेंगी गाडियों में चलती है चका चौन से भरी आलिशान जिन्दगी जीती है लेकिन खास बात ये है कि आज भी वो अपना पुराना समय नहीं भूली है आज भले ही वो अर्ष पर बैठी हो लेकिन उनके पैर फर्ष पर ही ठीके है जी हाँ तो आपको इस पर क्या खहना है कमेंट बॉक्स में बताएं जुड़े रहे हमारे साथ नेक्स नाइन न्यूस से सुर्भी के रिपोर्ट